स्रेष्ट, अभिवावक वर्ग, रिस्पेक्टेट, टीचर्स और मेरे प्यारे विद्यार थी हूँ आज मैं आप लोगों के लिए छोटी ए की मात्रा वाले शक्त छोटी ए को बनाने का तरीका ये सब इस वीडियो में लाई हूँ और इससे पहले मैं आपको छोटी छोटी कविताय बना करके उसको कैसे यूज में लाए और अपनी हैंड राइटिंग में इसका उप्योग अपनी लिखाउट में कैसे करें देखेगा सबसे पहले अगर टीजर बच्चों को पढ़ा रहा है तो वह अपने बच्चों के साथ गुन गुनाए क्योंकि संगीत हमारी लाइफ का हमारी जिन्दगी का एक अटूट पहलू होता है इससे हमको जादे एनर्जी मिलती है ठीके इसले मैंने भी अपनी ये लि सब्सक्राइब कर दिया है ताकि आप लोगों को कठिनाई नहों और अभिभावक अगर अपने बच्चे को लिखाना सिखा रहा है तो अभिभावक भी अपने बच्चे के साथ इनको गुन गुनाए अपने आप बच्चा सीख जाएगा ये मेरी गारिंटी है ठीक है छोट चोटी की मात्रा बाए जुकाओ जादू इसका सब को दिखाओ चोटी की मात्रा बाए जुकाओ जादू इसका सब को दिखाओ मार पीट का जंजट छोड़ो मार पीट का जंजट छोड़ो तरीके मेरे सब अपनाओ अब देखिएगा क्या करना है इन पंतियों में मैंने एक ट्रिक बताई हुई है कि छोटी इकी मात्रा को हम बाये कैसे जुकाएं अब देखिएगा ये छोटी इकी मात्रा है देखो अब ये छोटा ही है इससे अभी मैं आपको शब्द लिखने सिखाऊंगी और इसकी जो मात्रा होती है वो यहां से सुरू होती है देखिएगा आप इसकी जो मात्रा होगी यह जो पाया लगा होता है इस पाये के बेस से यानि यह सीर हो गया यह सीर से बिल्कुल लगी हुई कहां को छुकी कहां को होगी हो बाये की तरफ देखिएगा और बाये की पहले उचाही में लाइं जाएंगे, फिर धलान की तरफ आएंगे, दाय की तरफ मुड़ते जाएंगे, जुकाएंगे बायें की तरफ, देखिएगा, अब है, छोट इकी मात्रा, बायें जुकाएं, जादू, इसको सबको दिखाओ, तीक, अब छोटी ? की मात्रा तो हमने ब वाएं की तरफ जुगा करके शब्द बनाएं इसको सिखाती है। सिख्षक पर अभिवावक पर से विशेश करनिवेदन है कि अगर किसी भी विद्यार्थी की बच्चे की लिखावट खराब है, चाहे वो हिंदी में हो, चाहे इंग्लिस में हो, सरफ रिथम उसका कारण जानें कि क्यों विद्यार्थी जो है अच्छी लिखावट में नहीं लिख पा रहा है, क्यों इसके हैंड राइटिंग खराब हो रही है। अगर आप मेरे तरीके अपनाएंगे, हंड्रेट परसेंट एश्योर करती हो आपको कि बच्चे की लिखावट चाहे वो हिंदी में हो, चाहे वो इंग्लिस में हो, कभी खराब नहीं होगे। सबसे पहले समस्या है तो हम उसका कारण जानेंगे, कारण जानेंगे तो हम उसको क्योर कर पाएंगे। और मारपीट से दूर रहें, बच्चों को इस महमारी के बारे में बताएं, बार-बार हाथ हो नाप सिखाएं। और हाईजीनिक रहने की बच्चों को भी आड़र डालें, हम खुद भी आड़र डालें। इन्हीं सब्दों के साथ सुनू करते हैं, आगे के शब्दों में एकी मात्रा डालना। प्यार विद्यार थियों, जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि ए कैसे बनाते हैं, अब ही मैं फिर यहाँ पर छोटी ए की मात्रा हूं, के बारे में आप से बात कर रहे हूं। देखे, अब जब हम ए बनाएंगे तो यह फॉस्ट स्टेप, सेकेंड बाहर निकला, थार्ड काड़ी चलाई, मोल काड़ लिया, यह बन गई हमारी छोटी ए, ठिक, छोटी ए बन गई, देखे, जूम करके देखी लेजिए कितना सुन्दर बन गया है। ठिक, अब इसकी मात्रा जो होती है, वो जो अक्छर होता है, उसके बाएं साइट से पड़ती है, ठिक है, जैसे यह कौ है, कौ है, यह कौ बनाया, कौ बनाना बताया है मैंने आपको, यह, यह इसके बाएं साइट से, यह तो कौ है, यह इसका बाएं साइट हो गया, और हलक इसी जुका देंगे बाय साइट को ही जुका देंगे ये हमारी बन गई छोटी ए की मात्रा टिक छोटी ए की मात्रा बन गई और मात्रा का जो जुकाव होगा वो किस तरफ होगा वो बाई तरफ होगा लेकिन ले जाएंगे मात्रा को सुरू करके कहां से दाए की तरफ टिक इ मैंने अपनी छोटी सी पोयम की पंक्तियूं में आपको बताया है कि छोटी एकी मात्रा के अब मैं आपको शब्द बताऊंगी ठीक अब जैसे हम छोटी एकी मात्रा के लिखेंगे तो बिल्कुल ट्रिक वही रहेगी पाया सीधा पंक्ति सीधी और मात्रा हुई हो पीछे से ठीके आप देखें जैसे ये लिखा किताब बिलकुल पाया सीधा ये को लिखा ये की बन गया ताब किताब ठीके ये पंक्ती बिलकुल सीधी जितनी पंक्ती सीधी रालेंगे उतना आपका अच्छा देखेगा ठीक है ये पिलकुल थोड़ा सा पेपर मेरे से टेड़ा हो रहा था ये पंक्ती ऐसे हो गई ठीक और यहां भी बिलकुल आप देखेंगे जो मैंने नीचे इसकी लंबाई रखी है इसकी इसकी और इन दोनों के पायों के बीच की दूरी और ये लाइन एस्टिमेटेट ये लाइन भी सीधी आनी चाहिए नहीं तो आपको की बड़ा लिख दिया ता छोटा लिखा फिर बौ छोटा सा लिखा तो इससे हमारी राइटिंग खराब हो जाती है फिर मैंने लिखा हिशाब ये लिखे बनाईए ये फिर मैं आपको जूम क को देखिएगा ही साब आप मेरे चैनल के सिर्फ पाज वीडियो अगर देखेंगे तो आपकी हैंड राइटिंग अपने आप अश्यर जनक रूप से बदल जाएगी आपकी हैंड राइटिंग के साथ जादू हो जाएगा ठीक है ये हिसाब बिलकुल पंक्ति का हिसाब भी हम सीधा कर देंगे ठीक है ये पंक्ति भी सीधी पढ़नी बहुत जरूरी है ठीक है अब हिसाब किताब हिसाब हो गया अब जैसे मैंने लिखा जैसे किताब, हिसाब, सब मैं मात्रा कहां लगी, बाएं की तरफ से जुकी मात्रा है, ठीक, ऐसे ही मैं अब आपको दस शब्द लिख करके दिखाती हूँ प्यारे विद्यार्थियों, ऐसे लिखेंगे, जैसे मैंने पहले बताया, लेकिन जो मात्रा होगी, वो यहां से शुरू होगी, जुकी बाएं की तरफ होगी, शुरू भी छोटी में बाएं से होगी, और दाएं की तरफ धलेगी, ठीक, यहां से उठेगी, यहां से धलेगी, ठीक फिर इसमें वोई चीज मैं इसमें बता रही हूँ बिलकुल सरल है और बिगनर्स को जरा समझाने की जरूरत होती है यहाँ पर जो छोटे छोटे विद्यार थी हैं उनको समझाने की लेकिन बड़े आप एक मिनट में सीख जाएंगे ये ठीक इस टाइप से ऐसे ऐसे ठी और ऐसे ही हम मात्रा को उठान से धलान की तरफ ले जाएंगे ठीक ऐसे आगया होगा आपके समझ में और अब आप प्रैक्टिस कीजिएगा आपके बहुत सारे कमेंट्स हैं जिनका सल्योशन मैं संडे को लेकर क्या आऊंगी ठीक और कैसी राइटिंग स्पीड के लिए क् आप लोगों को सारे कि प्रोब्लम्स का मैं सल्योशन जरूर लाओंगे आपके लिए वीडियो कैसा लगा आप लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और सेयर कर दीजिए ताकि सभी बच्चों को इसका फाइदा मिल सके और इस महामारी के समय में अपना ध्यान दीजिएगा बार जम्स छुपी रहते हैं ना खून को ऐसे हाट को ऐसे दोईएगा विल्कुल ऐसे करके 20 सेकेंट तक इसकी मीयाद है तक 20 सेकेंट तक कैसे गिन खेंगे 1, 2, 3, 20 तक गिनिएगा और 20 सेकंड्स हो जाते हैं वीडियो कैसा लगा जरूर लिखिएगा अपना ध्यान दीजिएगा जै हिंद जै भारत